Hello students, polytechnic Libre learning में आप सभी का स्वागत है। तो डियर स्टूडेंट्स, आज हम बात करने जा रहे हैं विकसित भारत 2047 के लिए आप अपने आइडिया किस तरीके से शेयर कर सकते हैं। तो सबसे पहला काम है आपको पोर्टल ओपन करना है, जो कि है innovate India dot my G O V dot in. आप परेशान मत होइए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं इसकी लिंक भी दे दी दे दे रहा हूं, तो आप उस पर क्लिक करके सीधे जब खोलेंगे तो इस तरीके से कुछ आपको पेज दिखाई देगा। ये मैं पूरा आपको मोबाइल में करना सिखा रहा हूं। तो यहाँ देखिए आपको सारी जानकारी मिलेगी, यहाँ सब वही चीज़ लिखी हुई है, ideas for the vision Viksit Bharat 2047। तो यहाँ देखिए लिखा है कि share your ideas for a Viksit Bharat. तो इसमें इसमें आप क्लिक करके सीधे आगे जा सकते हैं, लेकिन आगे जाने से पहले मैं कुछ और बातें आपको बता देता हूँ। इसको हम नीचे करते हैं, जैसे ही आप नीचे करेंगे तो इसमें जो प्राइजेज हैं तो उसमें तीन जो सबसे बेस्ट आइडियाज़ हैं उनको प्राइज भी मिल रहा है। तो पहला है प्राइजेज फॉर बेस्ट आइडियाज़ में पहला फर्स्ट प्राइज है पाँच लाख रुपए का। उसके बाद आप नीचे आएंगे तो सेकंड प्राइज है आपका तीन लाख रुपए का, और उसके बाद थर्ड प्राइज है दो लाख रुपए का। तो ये तीन प्राइज हैं और काफ़ी बड़े प्राइज हैं। यदि आइडियाज़ आपके बहुत अच्छे रहते हैं तो आपको प्राइज जीतने का और अपना नाम कमाने का भी अवसर प्राप्त होगा। अब यहाँ पर नीचे वही टैब दिया हुआ है कि share your ideas for a Viksit Bharat. तो चलिए हम इसको क्लिक कर देते हैं। तो ये हमने क्लिक किया, जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट एक पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ आप देखिए log in to your my G O V account. आपको याद होगा ये माई जी ओ वी अकाउंट में तरह तरह की क्विजेस, तमाम तरह की, की एक्टिविटीज़, इनोवेटिव आइडियाज़ से रिलेटेड और लगातार होती रहती हैं। तो मुझे पूरा विश्वास है कि आपने इसके पहले इस पोर्टल में ज़रूर अपना कुछ ना कुछ क्विज वगैरह या किसी एक्टिविटी में पार्टिसिपेट किया होगा और आपने सर्टिफिकेट भी डाउनलोड किया होगा। तो यदि आप कर चुके हैं तो इसका मतलब आपका रजिस्ट्रेशन है। आप क्या करेंगे, यहाँ पर ईमेल या मोबाइल नंबर आप लिख करके लॉग इन विथ ओटीपी कर सकते हैं। जैसे मोबाइल नंबर लिख देंगे या ईमेल और लॉगिन विद ओटीपी करेंगे तो एक ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पर आएगा या ईमेल पर, उसको एंटर करके आप लॉगिन कर सकते हैं। तो अकाउंट आपका पहले से बना है, सारा चीज़ खुल जाएंगी, आपका नाम, date of birth, basic information जो रहती है सारी उसमें रहती है। लेकिन यदि आपने अभी तक नहीं किया, एक और तरीका है, यदि आपको यूजर अपना ईमेल आईडी मोबाइल के साथ पासवर्ड याद है तो आप उससे भी कर सकते हैं। और यदि आपको नहीं होगा तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आप अपना अकाउंट क्रिएट कर लीजिए। तो यहाँ पे डायरेक्ट आप करेंगे तो सब चीज़ें डिटेल मांगेगा तो उसको भर दीजिए, अपना नाम वगैरह, तो हमेशा के लिए हो जाएगा। आगे चल के कोई भी एक्टिविटी में आप पार्टिसिपेट करते हैं तो तुरंत आपको बार बार नहीं करना पड़ेगा, खाली लॉगिन विद ओटीपी करिए और आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, मोबाइल नंबर अपना लिख दीजिए जो भी आपका है। उसके बाद यहाँ पे लिखने के बाद यहाँ लॉगिन विद ओटीपी कर दीजिए। तो जैसे ही हम क्लिक करेंगे, ये देखिए, तो एक जो है तो ये देखिए मैंने नहीं लिखा है तो नहीं है, तो ओटीपी का एक ऑप्शन आएगा, वहाँ पर ओटीपी जो मोबाइल पे आई उसको एंटर कर दीजिए। जैसे ही आप एंटर करेंगे तो मैं आपको आगे दिखाता हूँ कि किस तरीके से आपका पोर्टल खुलेगा और किस तरीके से फिर आपको पार्टिसिपेट करना है।
ये देखिए, जैसे ही लॉग इन विद ओटीपी करेंगे मोबाइल नंबर लिख के तो यहाँ लिख कर आएगा OTP has send has been send to your registered mobile number. तो यहाँ पर प्लीज़ एंटर ओटीपी, तो एंड ओटीपी डाल दीजिए जो भी आपके मोबाइल में। उसके बाद यहाँ सबमिट बटन पर क्लिक कर दीजिए। तो सबमिट बटन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि नेक्स्ट जो पेज आएगा वो कुछ इस तरीके से आपके सामने दिखाई देगा। ये देखिए, इस तरीके से आपके सामने खुल के आ जाएगा। यहाँ विकसित भारत 2047 लिखा है। यहाँ पर an opportunity to contribute ideas for the vision of Viksit Bharat 2047। एक चीज़ यहाँ पर मैं और आपसे कहूँगा, देखिए यहाँ मेरा नाम लिखा दिख रहा है आपको, इसी तरीके से आपको दिखेगा नाम। और यहाँ पर जो इंग्लिश लिखा है तो अभी यहाँ पे इंग्लिश जब यहाँ क्लिक करेंगे तो बहुत सारी लैंग्वेज यानी भाषाएं आ जाएंगी। तो आप हिंदी का ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं या कोई और अगर लैंग्वेज चूज़ करना चाहते हैं तो वो भी चूज़ कर लेंगे। तो ये सारी चीज़ें जो है उसी जैसी हिंदी में चेंज करेंगे तो हिंदी अपने आप सारा चीज़ आने लगेगी। तो यदि इंग्लिश में आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है तो यहाँ हिंदी चूज़ करके आप आगे बढ़ सकते हैं। मैंने अभी इंग्लिश कर रखा है तो इंग्लिश में सारी चीज़ें दिख रही हैं। तो पर्सनल डिटेल दिखाई देंगी। तो यहाँ पार्टिसिपेट एज, तो यहाँ जब क्लिक करेंगे सेलेक्ट में तो यहाँ पर एक स्टूडेंट और नॉन स्टूडेंट, तो आप स्टूडेंट है तो स्टूडेंट पर सेलेक्ट करना है। नाम आपका लिखा हुआ आएगा क्योंकि रजिस्टर्ड है, यहाँ ईमेल आईडी भर देना है, यहाँ मोबाइल नंबर भर देना है, जेंडर सेलेक्ट कर लीजिए मेल फीमेल, और इस तरीके से आपको क्या करना है, आगे बढ़ते जाना है। तो देखिए मैंने स्टूडेंट सेलेक्ट किया। लेवल ऑफ एजुकेशन पूछेगा तो यूजी पीजी होगा। यदि आपको डिप्लोमा नहीं मिल रहा है तो अदर्स कर दीजिए, यहाँ पे चूज़ कर लीजिए। उसके बाद नेम ऑफ इंस्टीट्यूशन, जो पॉलिटेक्निक का आपका नाम है या किसी भी इंस्टीट्यूट से आप हैं, हायर एजुकेशन से हैं, स्कूल एजुकेशन, जो भी आपका है तो संस्था का नाम लिख दीजिए। जैसे हमारे यहाँ का जो नाम था पॉलिटेक्निक का वो मैंने पूरा भर दिया। फुल नेम आपका लिखे रहेगा, अपना ईमेल आईडी यहाँ पे लिख दीजिए। उसके बाद मोबाइल नंबर यहाँ पे लिख दीजिए। यहाँ पर जेंडर आपका मेल, एज पूछेगा तो एज में ग्रुप में आ गई छब्बीस से चालीस के बीच में आपकी कम है तो उसमें पच्चीस से छब्बीस तक, पच्चीस तक आएगा, इतने से इतने के बीच में। तो आप चूज़ कर लीजिए जिस ग्रुप, एज ग्रुप में आप आते हैं। एड्रेस में लिख दीजिए, चाहे जो गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक जहाँ पे आप अध्ययन रहते हैं वहीं या आसपास या अपने घर का जो आपको उचित लगे आप लिख सकते हैं। स्टेट में आप लिख दीजिए उत्तर प्रदेश से जो भी आप स्टेट के निवासी हों, डिस्ट्रिक्ट। तो ये सबसे कन्फ्यूजन दूर करने के लिए तरीका है कि एड्रेस में अपने संस्था का नाम लिखिए, स्टेट में जो वहाँ पे स्थित है जैसे यूपी में उत्तर प्रदेश लिख दीजिए और डिस्ट्रिक्ट लिख दीजिए जहाँ आपकी संस्था है, तो कन्फ्यूजन नहीं रहेगा। उसके बाद कंफर्म एंड प्रोसीड, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है तो आपका आगे बढ़ जाएगा। इस तरीके से आपको पेज एक आ जाएगा। ये ये सीधे आ जाएगा शेयर योर आइडियाज, देखिए लिखा है फॉर viksit Bharat 2047 on one or more of the following themes. तो ये पूरा का पूरा आपके सामने लिख के आ रहा है। इसमें आप देखिए आइडिया सबमिट करने को, यानी आपको अपने विचार बताना है कि दो हज़ार में विकसित भारत कैसा होना चाहिए, जो आपका विज़न है वो कैसा होगा, क्या-क्या चीज़ें उसमें सम्मिलित होंगी और उसमें भारत को विकसित भारत बनाने में दो हज़ार सैंतालीस तक आपका क्या योगदान है या हमारा क्या योगदान है, वो सारी चीज़ें। तो इसमें देखिए साफ-साफ ये लिखा है कि आप अपने आइडिया शेयर कर सकते हैं किसी भी वन ऑप्शन में, इनमें से one two three four five. तो जैसे ही इनमें यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो फॉर्म खुल जाएगा, दो उसमें जगह बन जाएगी, वहाँ आप टाइप कर सकते हैं या पहले से टाइप किया रखा है तो उसको कॉपी करके वहाँ पर आप पेस्ट कर सकते हैं। तो वहाँ पर दो हज़ार पैंतालीस में आप विकसित भारत को कैसा देखना चाहते हैं, यानी कैसा दिखाई देगा, वो पूरे आइडिया शेयर कर दीजिए। आप क्या क्या रोल है या हमारा क्या रोल है वो पूरे नीचे उसमें लिख दीजिए। तो पूरा स्पेस बन के आता है। चाहे इसको क्लिक करेंगे तो इसमें आ जाएगा। तो ये अलग अलग topics, empowered Indians, education, health, sports, Nari Shakti, caring society, culture, या फिर थ्राइविंग एंड सस्टेनेबल इकोनॉमी में आपकी रुचि है तो इसको क्लिक कर लीजिए। इनोवेशन, साइंस एंड टेक्नोलॉजी में है तो इसको कर लीजिए। गुड गवर्नेंस एंड सिक्योरिटी के एस्पेक्ट में करना चाहते हो तो इसको कर लीजिए। इंडिया इन द वर्ल्ड, तो ये अलग अलग एस्पेक्ट हैं जिनमें आप इंडिया को viksit भारत देखना चाहते हैं दो हज़ार सैंतालीस में। तो ये जिस पहलू या पक्ष में आप जाना चाहते हैं उसको क्लिक करके अपने आइडिया शेयर कर सकते हैं। यह सबसे अच्छा तरीका जो मुझे लगा नीचे, या इनमें से नहीं करना चाहते हैं तो इनको छोड़ करके ये वॉइस अपलोड, मतलब आपको अपनी वॉइस रिकॉर्ड करनी है सिंपल। जैसे व्हाट्सअप में हम मैसेज करते हैं तो व्हाट्सअप में बगल में साउंड रिकॉर्ड करने का ऑप्शन दिया रहता है। अब आप देखिए तो उस पर क्लिक किए रहेंगे और बोलते रहेंगे तो जो आपको बोलना है रिकॉर्ड होकर के अब हमारे दोस्त को, फ्रेंड को चला जाता है। तो आपको सीधे व्हाट्सअप में जाना है, वॉइस रिकॉर्ड करना है जैसे मैंने की है, और वहाँ पर ये चूज़ फाइल कर देना है एम पी थ्री या एम पी फोर में फोर एम बी तक की फाइल। यहाँ लैंग्वेज ऑफ वॉइस जो आपने बोला है वो किस भाषा में है, तो यहाँ हिंदी इंग्लिश सब आता है, आप हिंदी सेलेक्ट कर लीजिए या कोई भी लैंग्वेज, तो हिंदी मैंने सेलेक्ट किया और उसके बाद सेव टू प्रोसीड में यहाँ पर मैंने करके मैं आगे बढ़ गया। तो ये मुझे आसान लगा। इसमें टाइप कर, मैं नहीं करना चाहता हूँ, मेरे पास टाइप करने के लिए भी कोई दिक्कत नहीं थी, मैं टाइप कर सकता था। लेकिन एज ए स्टूडेंट अगर मैं बात करूँ तो आपके लिए बोल करके रिकॉर्ड करना आसान है, क्योंकि डेली हम ये काम करते हैं, अपने दोस्तों को मैसेज सेंड करते हैं या इस तरीके से हमको कुछ कहना होता है। तो ये एक नई तकनीक है, इसको भी आपको सीखना चाहिए। बस एक थोड़ा सा काम आपको ये करना पड़ेगा कि जो व्हाट्सएप में जब आप रिकॉर्ड करेंगे, फाइल आपके पास अपने उसमें सेव कर लीजिए या किसी दोस्त को भेज लीजिए, उसके बाद उसको गैलरी में सेव करके आपको एम पी थ्री या एम पी फोर में उसको कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, बहुत सारी वेबसाइट्स हैं ऑनलाइन, जिनमें से एक है जैसे Veed dot I O. Veed dot I O पे जाएंगे तो देखिए ये file choose double A C file, मतलब कोई अन्य फॉर्मेट में फाइल है, उसको आपको एम पी फोर या एम पी थ्री में बदलना है। तो यहाँ क्लिक करके फाइल सेलेक्ट करिए, उसके बाद कन्वर्ट टू, वो पूछेगा कि एम पी फोर, तो उसके बाद आप कर देंगे तो वो आपकी फाइल फिर से पूछ, जब कंप्लीट हो जाएगा कन्वर्जन एम पी फोर में बदल जाएगी तो सेव करने को कहेगा तो अपना डाउनलोड में उसको सेव कर लीजिए। तो डाउनलोड में सेव रहेगी, नाम दे दीजिए उसको विकसित भारत उदाहरण के लिए, या अपना नाम दे दीजिए। देखिए मैंने ये फाइल सेव की एम पी फोर में विकसित भारत के नाम से, मैं अपने नाम से भी कर सकता था, सी वी पी या कुछ भी नाम में दे सकता, तो मैंने विकसित भारत नाम दिया। यहाँ पर मैंने चूज फाइल में गया, गैलरी में गया, जहाँ डाउनलोड में गया, डाउनलोड में ये विकसित भारत एम पी फोर थी, मैंने सेलेक्ट किया, अपने आप आ गया। लैंग्वेज ऑफ वॉइस मैंने हिंदी सेलेक्ट की और सेव टू प्रोसीड मैंने उसको ए, आगे बढ़ने के लिए मैं चला गया। तो इनमें से मैंने लिखने वाला कोई ना चूज़ करके कौन से चूज़ किया, अपनी वॉइस के द्वारा, मतलब बोल करके मैंने सारी चीज़ों को बताया। अब मैंने क्या बताया है वो वॉइस भी मैं आपको सुनाऊंगा, सबसे लास्ट में मैं दे दूंगा, तो उससे आपको आइडिया लगेगा कि आखिर दो हज़ार सैंतालीस में विकसित भारत कैसा दिखना चाहिए या कैसा दिखेगा, और हमारा उसमें और हमारा मेरा इंडिविजुअली क्या उसमें रोल हो सकता है, वो सारा आपको मैं उसमें दिखाऊं, ऑडियो में मैंने सुनाया है, तो उससे आपको एक आइडिया लग जाएगा। फिर आप अपना आइडिया कंपाइल कर लीजिए, उसको बोल करके रिकॉर्ड करके सीधे एम पी फोर फाइल में, एम पी थ्री में अपलोड करिए, लैंग्वेज ऑफ वॉइस अपलोड करिए। इंग्लिश में करना चाहते तो इंग्लिश कर दीजिए, सेव टू प्रोसीड जैसी करेंगे तो उसके बाद इस तरीके के बहुत सारे फॉर्म आएंगे कि देखिए ऊपर लिखा है to achieve the vision of Viksit Bharat I commit to work towards one or more of the following. मतलब इंडिया विकसित भारत के सपने को पूरा करने के लिए मैं निम्न में से कार्य करने के लिए अपने आप को प्रतिबद्ध करता हूं या कमिट करता हूं। वन और मोर मतलब पूरे भी सेलेक्ट कर सकते हैं, ये जिसमें आप करना, जैसे कल्चर एंड हेरिटेज में तो मैं सभी हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट्स की करूँ, रिस्पेक्ट करूंगा, उनकी सुरक्षा करूंगा, मतलब इस तरीके की बहुत सारी चीज़, तो इनमें सब में टिक करते जाना है। अगर आपको किसी पार्टिकुलर उसमें इंटरेस्ट है तो उसमें कर सकते हैं, नहीं सब में अगर इंटरेस्ट है तो पढ़ते चलिए। हिंदी वाला अगर आपने चूज़ किया होगा तो सारा हिंदी में दिखाई देगा। इन सबको चूज टिक कर दीजिए। टिक करते हुए इस तरह तीसरा खुलेगा, सब में टिक कर दीजिए कि भाई मैं सबके प्रति कार्य करना चाहता हूँ, इन्वायरमेंटल कमिटमेंट भी मेरे अंदर है। उसके बाद आगे बढ़ेंगे तो पाँचवें नंबर पे देखिए सारी चीज़ social welfare and inclusive society आ गया। छठे नंबर पर डेमोक्रेटिक रिस्पॉन्सिबिलिटी, तो ये भी हमको करना है। तो अगर हम एज ए इंडिविजुअल ये सारी चीज़ों को फॉलो करेंगे तभी तो हमारा देश विकसित भारत बन पाएगा दो हज़ार सैंतालीस तक। सातवें नंबर पे आएगा सिटीजन सब वैल्यू, तो इनको भी हमको सारू करना, अच्छे से पढ़ लीजिए, बढ़िया आपके फ़ायदे का है, समझ में आने वाली चीज़ें हैं, एक जुड़ाव आपका बनेगा। और उसके बाद यहाँ देखिए लिख करके आ रहा है फाइनल सबमिट। तो जब सब आप टिक कर दीजिए, सबको टिक कर देंगे तो बहुत अच्छा है, नहीं जो आपकी रुचि हो, जो इंटरेस्ट लग रहा हो, जिस आपको एस्पेक्ट में या जिस पहलू में आपको अच्छा लग रहा हो वो क्लिक करके जो जो पॉइंट आप कर सकते हो वो आप कर लीजिए। उसके बाद फाइनल सबमिट कर देंगे तो ये पूछेगा no changes oblique modifications will be permitted after submission, are you sure to proceed. तो आपको ओके कर देना है कि कोई दिक्कत नहीं है, ओके कर दीजिए। तो जैसे ही ओके करेंगे तो ये देखिए फिर लिख करके आ जाएगा Thanks for your participation, your entry has been successfully submitted. और देखिए यहाँ पर प्रूफ के लिए अगर कॉलेज वाले मांगे तो यहाँ पर आपका नाम दिख रहा है साफ साफ, और यहाँ ये स्पष्ट मैसेज लिख करके आ रहा है। इसको अपने कॉलेज वालों को दिखा दीजिए, वहाँ सबमिट कर दीजिए। अब इसी के साथ अब आप मेरा ऑडियो सुन लीजिए जो मैंने रिकॉर्ड किया है, ताकि आपको बात समझ में आए कि आखिर ये हम क्या आइडिया हम दे सकते हैं, कौन-कौन से पॉइंट्स हैं जो रख सकते हैं। उन पॉइंट्स को आप नोट कर सकते हैं कॉपी में, फिर उन्हीं को आप बोल बोल करके अपनी नई चीज़ें ऐड करके नए तरीके से बढ़िया एक वॉइस नोट तैयार कर लीजिए, मतलब वॉइस रिकॉर्ड कर लीजिए और उसको फिर अपलोड कर दीजिए, जैसे मैंने बताया। सिंपल तरीका है। एक चीज़ मैं और कहूँगा कि कई बार दोपहर में इस समय साइट थोड़ा सा, मान लीजिए नेटवर्क अच्छा नहीं है आपके एरिया में, तो थोड़ा स्लो चल सकती है, तो परेशान नहीं होना है आपको। बड़े सुबह या शाम को आप करेंगे या रात में करेंगे तो बहुत आसानी से इसमें वेबसाइट खुलती है, स्मूथली रन होती है, कोई दिक्कत नहीं आती। नेटवर्क अच्छा है तो किसी भी टाइम खोलेंगे तो हो जाएगा। तो ये सारे काम आपको मोबाइल से करना है। मैंने आपके सामने देखिए सब मोबाइल से किया है, करके आपको दिखाया है। आपको भी इसमें प्रतिभाग करना है। सभी स्टूडेंट्स के लिए कंपलसरी है, हायर एजुकेशन, टेक्निकल एजुकेशन में डिप्लोमा सेक्टर हो चाहे बीटेक के कॉलेजेस हो, सबके लिए कंपलसरी है। सबको अपना आइडिया शेयर करना है। सभी को, हम सभी को विकसित भारत का हिस्सा बनना है और उसमें सभी का सहयोग अपेक्षित है। तो इसको जरूर कर लीजिए, अपने कॉलेज में रिपोर्ट करिए, बता दीजिए, ताकि वहाँ से भी पूरी एक कंपाइल सूचना बन करके जाती है। अब आइए ऑडियो सुन लीजिए ताकि एक आपको आइडिया लगे कि क्या बोलना है या क्या लिखना है, और उसी हिसाब से आप आगे काम करिए। Thank you very much. सभी को मेरा नमस्कार। मेरा नाम चंद्रभान प्रजापति है। मैं लेक्चरर मैकेनिकल इंजीनियरिंग के रूप में गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक बरगढ़ चित्रकूट में कार्यरत हूँ। मैं आज बात करने जा रहा हूँ कि दो हज़ार सैंतालीस में विभिन्न पक्षों में या पहलुओं में जो विकसित भारत है वो कैसा दिखना चाहिए। तो विकसित भारत यानी कि डेवलप इंडिया भारत के भविष्य के लिए एक विजन है जो दो हज़ार सैंतालीस में स्वतंत्रता के शताब्दी वर्ष पर केंद्रित है। तो हम कुछ पहलुओं की बात करेंगे जो दो हज़ार सैंतालीस में जो हमारा भारत है वो विकसित भारत है वो कैसा दिखेगा। तो पहला जो पॉइंट है जिस पे हम बात करने जा रहे हैं, या पहला जो पक्ष या पहलू है वो है अर्थव्यवस्था यानी इकोनॉमी। तो उसमें कुछ पॉइंट हैं, जैसे पहला है थ्राइविंग इनोवेशन हब। जो विकसित भारत है वो थ्राइविंग इनोवेशन हब होगा। उसमें विभिन्न कटिंग एज तकनीकों जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, नवीकरणीय ऊर्जा और उन्नत सामग्री पर विशेष ध्यान दिया जाएगा और आर एंड डी यानी रिसर्च एंड डेवलपमेंट का पारिस्थितिक तंत्र यहाँ पर विकसित हो जाएगा। मैन्युफैक्चरिंग पावर हाउस होगा। यहाँ ऑटोमोबाइल से लेकर फार्मास्यूटिकल्स तक भारत का एक प्रमुख विनिर्माण केंद्र होगा जो शीर्ष कंपनियों को आकर्षित करेगा और रोजगार सृजन को बढ़ावा देगा। इसमें यहाँ समावेशी विकास होगा, यानी आर्थिक समृद्धि देश के सभी कोनों तक पहुंचेगी, गरीबी को समाप्त करेगी और धन का समान वितरण सुनिश्चित करेगी।
समाज के पॉइंट ऑफ व्यू से हम बात करें तो सभी के लिए शिक्षा का समान अवसर उपलब्ध होगा, हेल्थ केयर क्रांति आएगी, सभी को सस्ती और गुणवत्तापूर्वक स्वास्थ्य सेवाएं प्राप्त होंगी, लैंगिक समा, लैंगिक समानता और सामाजिक न्याय होगा, लिंग, जाति या धर्म के आधार पर किसी तरह का भेदभाव नहीं होगा, सभी के लिए समान अवसर प्राप्त होंगे। पर्यावरण के लिहाज से या पहलू से बात करें तो भारत जो है तो स्थिरता चैंपियन होगा, यहाँ सस्टेनेबिलिटी डेवलपमेंट होगा, यहाँ भारत जलवायु परिवर्तन से निपटने में दुनिया का अग्रणी देश बनेगा, जिसमें नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों, टिकाऊ बुनियादी ढांचों और कार्बन पृथक्करण पर विशेष ध्यान दिया जाएगा। इसके अलावा स्वच्छ और हरित शहर होंगे, प्रकृति के साथ सद्भाव यानी हार्मनी विद नेचर होगा और उसमें पर्यावरण संरक्षण और सभी प्रकार के जीवन रूपों के लिए सम्मान समाज में गहराई से समाया होगा। शासन प्रशासन के लिहाज से बात करें तो पारदर्शी और जवाबदेह प्रशासन शासन होगा, सशक्त नागरिकता होगी यानी निर्णय लेने की प्रक्रियाओं में नागरिकों की सक्रिय भूमिका को प्रोत्साहित किया जाएगा, जिससे एक मजबूत और जीवंत लोकतंत्र का निर्माण होगा। इसके अलावा हमारा जो भारत है वो वैश्विक नेतृत्व करेगा यानी ग्लोबल लीडरशिप होगी, इसमें अग्रणी भूमिका निभाएगा, शांति, सहयोग और सतत विकास को बढ़ावा देगा। अब प्रश्न उठता है कि मैं अपने स्तर से क्या कर सकता हूं या हम इसमें क्या कर सकते हैं विकसित भारत को 2047 तक इस विजन को पूरा करने में। तो एक व्यक्ति के रूप में मैं बात करूं तो मैं ज्ञान और कौशल अर्जित करूंगा और अपना कार्यबल बढ़ाऊंगा, जीवन भर सीखने को जो अपनाऊंगा कि मैं जीवन भर सीखूंगा, नई नई चीजें सीखूंगा, एक जिम्मेदार नागरिक बनूंगा, नैतिक मूल्यों को बनाए रखकर सामाजिक सद्भाव को बढ़ावा दूंगा और विविधता का सम्मान करूंगा, अपने दैनिक जीवन में टिकाऊ तरीके अपनाऊंगा, सस्टेनेबल प्रैक्टिस को अपनाऊंगा, अपने दैनिक जीवन में सामाजिक परिवर्तन में योगदान दूंगा, सामाजिक उद्यमों और संगठनों का समर्थन करूंगा जो सामाजिक और पर्यावरण प्रभाव के लिए काम कर रहे हैं, नवाचार और रचनात्मकता अपनाऊंगा, सामाजिक चुनौतियों का समाधान खोजने के लिए रचनात्मक कार्यों, समस्या समाधान और नवाचार में शामिल होकर के मैं इन सबके एक पार्ट के रूप में काम करूंगा और लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा जागरूक करूंगा। अपने समुदाय का यदि मैं हिस्सा मानूं स्वयं को, तो स्वयं को समुदाय का हिस्सा मानते हुए मैं सबको सहयोग दूंगा, सभी से जुड़ूंगा, स्थानीय जरूरतों को पूरा करने वाले सामुदायिक पहलुओं पहलुओं और परियोजनाओं में भाग लूंगा, जागरूकता फैलाऊंगा, सामाजिक सद्भावना को बढ़ावा दूंगा, भेदभाव के खिलाफ खड़े होकर और सभी के लिए समावेश को बढ़ावा दूंगा। इस प्रकार से मैं विकसित भारत 2047 का जो ये सपना है उसको पूरा करने में अपनी भूमिका निभाऊंगा स्वयं की, और दूसरे को भी मैं जागरूक करूंगा, सचेत करूंगा और सभी का, क्योंकि एक विकसित भारत बनाने के लिए सभी का योगदान बहुत जरूरी है। Thank you very much.